नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही खास खबर लेकर के आई हूँ और वो खबर है CBSE BOARD EXAM से रिलेटेड। तो दोस्तों, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि CBSE ने बोला है कि जिस तरह से टर्म फर्स्ट में और टर्म सेकंड में दो बार बोर्ड एग्ज़ाम इस बार टेंथ और ट्वेल्थ के विद्यार्थियों ने दिए हैं, इसी तरह से यही वाला PATTERN आपका आगे भी कंटिन्यू रखा जाएगा। यानी कि CBSE का कहना है कि कोविड संकट की मौजूदा स्थिति से निपटने के लिए दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं को दो टर्मों में आयोजित कराने का जो फैसला CBSE बोर्ड ने लिया था, वो फैसला अब आगे भी जारी रहेगा। ठीक है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति एनईपी, ठीक है, आने से पहले ही बोर्ड परीक्षाओं में सुधार लाने के लिए शिक्षा मंत्रालय ने इस चीज़ का संकेत दिया है। जैसा कि आप सभी बच्चों को पता है कि नई शिक्षा नीति भी हमारी आने वाली है, है ना, लेकिन इसके साथ ही साथ टर्म फर्स्ट और टर्म टू जिस तरह से दो बार बोर्ड एग्ज़ाम आप देते दिया है आपने 2021 में, इसी तरह से आप आगे भी देंगे 2022 में। तो ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट न्यूज़ है क्लास इलेवेंथ के स्टूडेंट्स के लिए। साथ ही वे राज्यों को भी जल्द ही अपनी बोर्ड परीक्षाओं में सुधार के लिए ऐसे कदम उठाने का सुझाव देंगे। किन राज्यों को? और राज्यों को भी। तो शिक्षा मंत्रालय के मुताबिक CBSE की बोर्ड परीक्षाओं को दो टर्म में कराने से जुड़े फीडबैक भी जुटाए जा रहे हैं। इन्हीं के आधार पर दूसरे राज्यों में भी इस तरह से दो टर्म में बोर्ड एग्ज़ाम कराने के लिए उनको राह दिखाई जा रही है। सेकंड है बेटा, CBSE का जो इरादा है वो है कोचिंग संस्कृति को ख़त्म करना। तो CBSE जो है वो कोचिंग संस्कृति को ख़त्म करना चाह रही है, क्योंकि उसका मानना है कि ये जो संस्कृति है शिक्षा के लिए पूरी तरह से नुकसानदायक है। ठीक है बेटा, इसका निजात तभी मिल सकती है जब परीक्षाओं को आसान बना दिया जाए और परीक्षाओं का हवा, मतलब परीक्षाओं का डर दिखाकर जिस तरह से कोचिंग सेंटर्स बहुत ज़्यादा लाभ कमाने का प्रयास करते हैं, विद्यार्थियों को डराते हैं, तो इस वजह से विद्यार्थियों को विकल्प के तौर पे दो टर्म के एग्ज़ाम यहाँ पर CBSE दे रही है। ठीक है, तीसरी एक जो नई चीज़ CBSE इस बार लेकर आई है वो है राष्ट्रीय शिक्षा नीति में भी की गई है सिफारिश। तो क्या सिफारिश की गई है CBSE BOARD EXAM में? खास बात यह है कि CBSE ने दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं को दो टर्म में कराने का जो फैसला लिया है उसकी राष्ट्रीय शिक्षा नीति में भी सिफारिश की गई है। यानी कि जो नई शिक्षा नीति अब आप लोगों की आने वाली है, लागू होने वाली है, उसमें भी दोनों टर्म के आधार पर कोर्स को आधे आधे भाग में बांटा जाएगा, जिसमें कि पहला वाला जो टर्म है वो बहुविकल्पीय यानी कि एमसीक्यू टर्म पर होगा और जो बाकी का आधा टर्म है वो विश्लेषण पर होगा, जैसे कि अब डिस्क्रिप्टिव मोड पर आप लोग एग्ज़ाम देने वाले हो। तो बेटा ये थी CBSE की नई स्कीम, CBSE का नया फैसला जो कि मैंने आप लोगों को बताया है। आशा करती हूँ बेटा आप लोगों को वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, यूज़फुल रही होगी। इसी तरह की और अपडेट देखने के लिए बने रहें शिक्षा प्रवाह के साथ। अगर आप पहली बार शिक्षा प्रवाह पर आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर करें।